गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है सेकंड ऑफ दिसंबर 2023 और हम लोग करेंगे the Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम Sitender चौधरी है और आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक यहाँ पे करेंगे। पहला टॉपिक हम लोग लेंगे मलेरिया से, क्योंकि इंडिया में एक डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट आई है कि इंडिया में मलेरिया के केसेस कम हो रहे हैं, उसके बारे में बात करेंगे। हालांकि ये जो आर्टिकल है वो The Hindu में नहीं है, वो इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है, लेकिन अच्छा आर्टिकल है तो इंक्लूड कर लिया है। ये टॉपिक, टॉपिक आप Prelims के पर्सपेक्टिव से इसके पढ़ेंगे। उसके अलावा Exercise MILAN है, ये वाला टॉपिक भी हम लोग Prelims के पर्सपेक्टिव से ही पढ़ने वाले हैं। उसके अलावा Finance Commission, जो सिक्सटीन्थ Finance Commission है, इसको जल्दी ही सेटअप किया जाएगा, जिसके लिए कमेटी बना दी गई है सरकार के द्वारा। तो Finance Commission के बारे में बात करेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, इसकी पावर्स क्या होती हैं, वो थोड़ा हम लोग यहाँ पे जानेंगे। ये वाला टॉपिक आपका Prelims और Mains दोनों के ही हिसाब से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पॉलिटी वाले टॉपिक सेक्शन इसको हम लोग करते हैं। हालांकि अगर आपने लक्ष्मीकांत वगैरह पढ़ी है, अपनी पॉलिटी की इस पर जो बुक आती है, तो उसके अंदर भी Finance Commission के बारे में डिटेल में अच्छी खासी डिस्कशन दिया हुआ है। वीटो पावर जो प्रेसिडेंट की होती है उसके बारे में बात करेंगे आज, और कुछ नए रेगुलेशन जो ब्रॉडकास्ट रेगुलेशन गवर्नमेंट की तरफ से दिए गए हैं, इसको हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो बढ़ते हैं सीधा पहले टॉपिक पे। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है कि जो मलेरिया के जो केसेस हैं वो इंडिया में डिप हो रहे हैं। डिप का मतलब रिड्यूस हो रहे हैं। वहीं इंडिया के कंपैरिजन में अगर आप ग्लोबली देखें, दुनिया भर में देखें, तो मलेरिया के केसेस बढ़ रहे हैं। तो ये डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट है। ध्यान दें कि डब्ल्यू एच ओ की जो वर्ल्ड मलेरिया रिपोर्ट है ये 2023 है, लेकिन जो डेटा दिया गया है वो 2022 का होता है और जो कंपैरिजन किया जाता है वो 2021 का किया गया है, क्योंकि 8-10 महीने उस रिपोर्ट को तैयार होने में, डेटा कलेक्ट करने में भी लग जाता है। तो पिछले साल का रिपोर्ट है बेसिकली, कंपेयर करेंगे 2021 से, और कंपेयर करने के बाद ये पता चला है कि इंडिया में लास्ट ईयर मतलब 2022 में 2021 के कंपैरिजन में 5 मिलियन यानी कि 50 लाख जो मलेरिया के केसेस हैं वो कम हुए हैं। ठीक है, ग्लोबली इंक्रीज हुए हैं। दुनिया भर में जितने भी मलेरिया के केसेस होते हैं उसका 1.4% वो इंडिया में होता है। टोटल ग्लोबल जितनी भी डेथ होती है उसका 0.9% जो है इंडिया में डेथ होती है। इंडिया में जो जितने भी मलेरिया के केसेस आते हैं उसमें से जो 40% केस है वो वाइवैक्स मलेरिया का होता है, जो कि बहुत ज्यादा सीरियस नहीं होता है। वाइवैक्स मलेरिया एक तो हमारा जो प्रोटोजोआ से फैलता है वो ज्यादा सीरियस नहीं है और इंडिया में 40% यही होता है। एक और मलेरिया की कैटेगरी होती है जो कि आपकी प्लाज्मोडियम से फैलती है, वो थोड़ा डेंजरस होता है, उसको थोड़ा हम लोग आगे देखेंगे। इंडिया के साथ साथ Bangladesh, Bhutan, Democratic People's Republic of Korea, Nepal, Thailand और तिमोर, यहाँ पे भी मलेरिया के केसेस कम हुए हैं। पाकिस्तान में मलेरिया के केसेस जो है काफी ज्यादा बढ़े हैं 2022 के अंदर। अफ्रीका में सबसे ज्यादा केसेस दुनिया भर के देखे जाते हैं, 94% मलेरिया के केसेस अफ्रीका से आते हैं। 95% जो ग्लोबल डेथ होती है मलेरिया से वो भी अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में ही होती हैं।
क्लाइमेट चेंज <clears throat> एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मलेरिया में, क्योंकि देखिए आपको पता है कि ठंडी में मच्छर कम होते हैं, ना के बराबर ही होते हैं। गर्मी जैसे जैसे बढ़ती है मच्छर ज्यादा होते हैं। अब क्लाइमेट चेंज की वजह से क्योंकि टेम्परेचर ग्लोबली इंक्रीज हो रहा है, तो इसीलिए जो मच्छर हैं वो भी ज्यादा हो रहे हैं, मस्किटोज ज्यादा हो रहे हैं, तो मलेरिया के केसेस भी डेफिनेटली बढ़ेंगे। और आने वाले समय में जो यूरोपियन कंट्रीज हैं या जो हायर लैटिट्यूड पे कंट्रीज हैं वहां पे भी टेम्परेचर बढ़ेगा और मलेरिया धीरे धीरे यूरोपियन कंट्रीज या ठंडी जो कंट्रीज हैं यूजली रहती हैं वहां पे भी जा सकता है। तो ये क्लाइमेट चेंज एक काफी बड़ा कंसर्न इसका देखा जाता है। अब वैसे तो मलेरिया जो है लाइफ थ्रेटनिंग तो है ही, ऑफ कोर्स लाखों डेथ होती हैं हर साल। अ, इंडिया में जो पाया जाता है वो वाइवैक्स वाला ऊपर हम लोगों ने देखा, उतना सीरियस नहीं होता है। जो प्लाज्मोडियम फैल्सीपैरम और प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, ये दो जो मलेरिया के जो, जो स्पीसीज होते हैं वो सबसे ज्यादा डेंजरस होते हैं। इंडिया में प्लाज्मोडियम के केसेस कम पाए जाते हैं, प्रोटोजोआ के केसेस ज्यादा पाए जाते हैं, 40% के आसपास, ठीक है। बाकी तो डेंजरस है ही ऑफ कोर्स। आ, तो 40%, अ, प्रोटोजोआ और 60 के आसपास जो है प्लाज्मोडियम वाइवैक्स जो थोड़ा डेंजरस है। थोड़ा आपने ध्यान देना है इसको, एग्जाम में इस तरह से आपसे पूछ सकता है। जो मलेरिया जब, जब इन्फेक्ट कोई पर्सन होता है उसको मलेरिया होता है, जो वो पैरासाइट होता है जो मच्छर से हमारी बॉडी में आता है। देखिए कुछ लोगों को लगता है कि मच्छर काटने से मलेरिया होता है। मच्छर काटने से वो जो पैरासाइट होता है वो हमारी बॉडी में ट्रांसफर होता है, मच्छर काटने से मलेरिया नहीं होता। ये जो पैरासाइट होता है वो मच्छर की बॉडी में होता है पहले से, और जब वो मच्छर हमें काटता है तो ट्रांस-, ट्रांसफर हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो मच्छर है वो एक वेक्टर का काम करता है, मच्छर खुद मलेरिया नहीं फैलाता है, मच्छर सिर्फ एक मीडियम है उसको हमारी बॉडी में ट्रांसफर करने के लिए, ध्यान देना है। और वो होता है पैरासाइट, ठीक है, प्रोटोजोआ, प्लाज्मोडियम, आपने वो देख लिया। मेल मच्छर के काटने से नहीं फैलता है, जो फीमेल एनोफिलीज मस्किटो होता है उसके काटने से, बाइट करने से फैलता है। वैसे तो मलेरिया देखा जाए प्रिवेंटेबल है, प्रिवेंट आप इसको कर सकते हो, क्योर, क्योर भी कर सकते हो। प्रिवेंट मतलब जैसे आपने मच्छरदानी लगा लिया या मच्छर भगाने की दवाई आपने लगा ली तो प्रिवेंट कर सकते हो, है ना। मच्छर होंगे ही नहीं तो काटेंगे भी नहीं, मलेरिया भी नहीं होगा। और अगर आपको बाई चांस मलेरिया हो जाता है, इलाज आपको टाइम से मिल जाता है, तो यस इलाज उसका आराम से हो जाता है। तो मच्छर काटने के अलावा अगर किसी ने ब्लड ट्रांसफ्यूज करवाया है, ठीक है, जो नीडल होती है, सीरिंज होती है जो कंटेमिनेटेड होती हैं, उसकी वजह से भी मलेरिया आपकी बॉडी में आ सकता है। और ये रेड ब्लड सेल्स में पाया जाता है हमारी बॉडी के, इसलिए मलेरिया के लिए हमेशा ब्लड टेस्ट करवाया जाता है उसके डायग्नोसिस के लिए, क्योंकि ब्लड में पता चल जाएगा कि वो पैरासाइट वहां पे है या नहीं है। जो वाइवैक्स प्लाज्मोडियम होता है ये वाला जो डेंजरस वाला होता है, ये लीवर के अंदर छुप जाता है, लीवर में, और इसलिए वो डेंजरस भी होता है। और ये बार बार आता है, एक बार प्लाज्मोडियम वाइवैक्स आकर आपको हो गया तो ये कुछ सालों के बाद दोबारा से उभर जाता है, दोबारा से भी हो सकता है। सिम्टम्स आपको अच्छे से पता ही है मलेरिया के, fever, chill, sweats, headaches, muscle ache और फटीग, थकान वगैरह होती है, वो सब यहाँ पे होता है। इसके लिए जो मेडिकेशन होते हैं वो होती है क्लोरोक्विन। आपको याद होगा कोविड नाइन्टीन के टाइम में क्लोरोक्विन काफी न्यूज में रहा। जो अमेरिकन प्रेसिडेंट थे मिस्टर ट्रंप, उन्होंने भी कहा था कि क्लोरोक्विन से मेरा कोविड ठीक हो गया है। हालांकि वो क्लेम बिल्कुल झूठा था, गलत था, बट क्लोरोक्विन एक ऐसी दवाई है जो मलेरिया में यूजली यूज की जाती है। ठीक है, बाकी प्रिवेंट वगैरह तो आप इसको अलग से कर सकते हो। वैक्सीन भी इसके लिए लगाई जाती है, जिसे R T S S A S zero one कहते हैं। ये कंपनी है जिसका नाम है मॉस्किटोरिस, इस कंपनी ने ये वैक्सीन को बनाया है और ये वैक्सीन बच्चों को भी लगाई जाती है, है ना, लगाई जाती है सबको। तो इस वैक्सीन के बेसिस पे डब्ल्यू एच ओ का ये टारगेट है कि ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक हम लोग दुनिया में जो डेथ होती है मलेरिया से उसको सेवेंटी फाइव परसेंट कम करेंगे और ट्वेंटी थर्टी तक जो है उसको नाइन्टी परसेंट कम करेंगे। इंडिया का टारगेट है कि ट्वेंटी सेवेंटी तक, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन तक, अ, मलेरिया फ्री हो जाएंगे हम लोग ऑलमोस्ट, और ट्वेंटी थर्टी तक पूरी तरह से एलिमिनेट हो जाएगा। मतलब मलेरिया फ्री का मतलब यह है कि बहुत लिमिटेड केसेस होंगे, और एलिमिनेट का मतलब होता है कि जीरो केसेस होंगे, जैसे <laughs> पोलियो आप कह सकते हो, हम लोगों ने वो किया है। ठीक, चलिए नेक्स्ट टॉपिक आता है भैया, navy gets ready for its biggest naval exercise amid ocean engagements. तो इस एक्सरसाइज का नाम है Exercise MILAN. MILAN एक बाइनियल एक्सरसाइज है, मतलब दो साल में एक बार होती है। ठीक, ध्यान रखना है, हर साल नहीं होती है, दो साल में एक बार होती है। ये मल्टीलेटरल नेवल एक्सरसाइज है, मतलब ये बायलेटरल नहीं है। बायलेटरल मतलब जहां पे दो कंट्रीज पार्टीज वो पार्टिसिपेट करती हैं, मल्टीलेटरल मतलब जहां से दो से ज्यादा करती हैं। ट्राइलेटरल भी होता है जिसके अंदर तीन करती हैं, मल्टीलेटरल मतलब दो तीन चार पांच छह सात दस जितनी भी हो सकती हैं। तो इस एक्सरसाइज के अंदर कौन कौन पार्टिसिपेट कर रहा है? सिंगापुर, थाईलैंड, श्रीलंका, इंडोनेशिया और इंडिया तो है ही, ठीक है। उसके अलावा एटीन कंट्रीज जो इंडियन ओशन रीजन के अंदर पाई जाती हैं, वहां से भी कुछ ना कुछ पार्टिसिपेशन देखने को मिलेगा। ज्यादातर जो है यही कंट्री है। नाइनटीन नाइंटी फाइव से हम लोगों ने इस एक्सरसाइज को शुरू किया था। इसके अलावा सेल्फ स्टडी के लिए यहाँ पे हमने मैंने कंटेंट डाला है। कुछ और मिलिट्री एक्सरसाइज भी हम लोग करते हैं, जैसे जाइमैक्स करते हैं, एक्स डेजर्ट नाइट करते हैं, इंद्रधनुष करते हैं, पिच ब्लैक जो ऑस्ट्रेलिया के साथ हम लोग करते हैं, ओसिडनेक्स भी ऑस्ट्रेलिया के साथ करते हैं, धर्म गार्जियन करते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा पढ़ लीजिए, Prelims के पर्सपेक्टिव से कंटेंट है ये। हाँ, मेंस में भी आ सकता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मेंस में ये आपसे एग्जाम्पल के तौर पे पूछेगा आपसे, वो कहीं ना कहीं कुछ आंसर लिखते टाइम कोई आईआर का कोई क्वेश्चन है ये आप डाल सकते हो, ठीक है। लेकिन Prelims के लिए आपने बिल्कुल इसे as it is factual information है, रट्टा मारना पड़ेगा, इसमें कोई ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, सिर्फ याद करो, क्योंकि मैच द फॉलोइंग टाइप के क्वेश्चन आते हैं Prelims में। तो एक तरफ आपको एक्सरसाइज का नाम देगा, दूसरी तरफ कंट्री का नाम देगा, तो आपको थोड़ा इस तरह से मैच करना रहता है, one pair, two pair, three pair. वैसे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, आसान क्वेश्चन होते हैं, लेकिन ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, क्योंकि Prelims में बहुत सारे क्वेश्चन मेमोरी बेस्ड आते हैं।
चलिए, government paves way for the sixteenth finance commission. अभी तो फिफ्टींथ चल रहा है, तो उसका जो टेन्योर है वो जल्दी ही खत्म होने वाला है, तो उसके बाद सिक्सटींथ की शुरुआत हो जाएगी। तो sixteenth finance commission will have time until October thirteen, thirty first twenty twenty five. इसके बाद सिक्सटींथ शुरू, मतलब यहाँ से शुरू हो जाएगा। इस टाइम तक जो है फिफ्टींथ ही काम करेगा, ठीक है। अब थोड़ा सा इसके बारे में इंफॉर्मेशन क्या है वो देखनी पड़ेगी अपने को। तो ये जो सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन होगा ये क्या सजेशन करेगा, क्या रिकमेंडेशन देगा, तो उसके लिए उसका ऑब्जेक्टिव तैयार किया जाता है, क्योंकि फाइव पीरियड के लिए रहेगा ये, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है? यूजुअली जो फाइनेंस कमीशन का मेजर जो ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है ये वाला, देखिए लिखा है, it will prescribe the measures needed to augment the consolidated fund of states to supplement the resources of the panchayats and the local bodies. एक तो ये हो गया, मतलब जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट्स है उसमें से कितना पैसा पंचायत लोकल बॉडीज को जाएगा, वो रिकमेंडेशन भी फाइनेंस कमीशन करता है। उसके अलावा सेंटर से स्टेट को जो पैसा जाएगा ग्रांट के तौर पे, वो भी फाइनेंस कमीशन यहाँ पे करता है। डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए जो पैसा वगैरह दिया जाता है वो भी फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन यहाँ पे आएगी। फाइनेंस कमीशन की अगर बात करें तो हमारा जो आर्टिकल 280 है कॉन्स्टिट्यूशन में, वो इसके बारे में बात करता है, और ये प्रेसिडेंट के द्वारा कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है हर पांच साल में, ठीक है। पांच साल का इसका पीरियड होता है, किया जाता है। सबसे पहला जो है 1951 में हम लोगों ने किया था। ध्यान देने वाली बात यह है कि फाइनेंस कमीशन, इससे पहले तुम्हारे पास प्लानिंग कमीशन भी होता था, वो तो हम लोगों ने खत्म कर दिया। फाइनेंस कमीशन एक, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं थी, फाइनेंस कमीशन इवन एक स्टैट्यूटरी बॉडी भी नहीं थी। Finance sorry planning commission, finance commission एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, जबकि जब प्लानिंग कमीशन हुआ करता था फाइनेंस कमीशन की पावर कम हुआ करती थी। हालांकि कॉन्स्टिट्यूशनल पावर है, बॉडी है, तो इसकी पावर ज्यादा होनी चाहिए थी, बट ऐसा था नहीं। प्लानिंग कमीशन खत्म होने के बाद फाइनेंस कमीशन की पावर काफी ज्यादा बढ़ गई है। बट फाइनेंस कमीशन की जो भी रिकमेंडेशंस होती हैं वो देता है कि पैसा कैसे ट्रांसफर होगा, कितना होगा, कौन से स्टेट्स को कैसे कैसे जाएगा, क्या परसेंटेज होगी, वो सब चीजें एडवाइजरी नेचर होता है। मतलब ये जिस रिकमेंडेशन है, सरकार इनको माने या ना माने वो गवर्नमेंट की मर्जी है, तो not binding on the government, ठीक है। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन ट्वेंटी सेवनटीन में हम लोगों ने कॉन्स्टिट्यूट किया था और इसका जो टेन्योर है वो ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स तक चलेगा। इसके बाद जो है सिक्सटींथ की लागू हो जाएगा। एक हमारे पास वर्टिकल डेवोल्यूशन होता है। वर्टिकल डेवोल्यूशन का मतलब यह है कि भैया यूनियन मतलब सेंटर से स्टेट को कैसा पैसा जाएगा, इसे वर्टिकल कहते हैं। पहले ये 32% हुआ करता था, फिर लास्ट जो हमारा बना था फाइनेंस कमीशन उसमें हम लोगों ने 41% कर दिया था। फिर बाद में 1% की एडजस्टमेंट की थी जब जम्मू कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बना दिया गया था।
यूजुअली जो हमारा Finance Commission होता है वो किस किस चीज़ के बारे में रिकमेंडेशन देता है। जो सेंट्रल टैक्स होते हैं वो स्टेट्स में कैसे डिस्ट्रीब्यूट होंगे, सेंट्रल जो ग्रांट जो स्टेट को दिया जाता है वो कैसे दिया जाएगा, वो सब यहाँ पे किया जाता है। लोकल पंचायत म्युनिसिपैलिटीज को किस तरह से पैसा जाएगा वो भी किया जाता है, और कोई और मैटर जो सरकार को लगता है इंपॉर्टेंट है वो भी Finance Commission को दिया जा सकता है। ठीक है, तो ये है हमारा इसका आर्टिकल। अब <clears throat> एक टॉपिक बनता है हमारा यहाँ पे, और वो टॉपिक जो है गवर्नर के बारे में है। और बात ऐसी है कि देखो, चलो मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ अगर अपने को मिलेगा तो। हाँ ये रहा, ठीक है, ये टॉपिक यहाँ से है, तो थोड़ा मैं इसको अपडेट कर दूंगा फाइल को, बट थोड़ा इसको देखें जरा क्या लिखा हुआ है। Tamil Nadu governor can not refer re enacted bills to the president से सुप्रीम कोर्ट। मामला क्या आपको मैं समझा देता हूं। मामला यह है कि तमिलनाडु की असेंबली ने कुछ बिल को पास किया था, ठीक है, वो बिल चले गए गवर्नर साहब के पास, और गवर्नर साहब ने क्या किया, उन बिल को रिजेक्ट कर दिया। ठीक, रिजेक्ट कर दिया, खत्म हो गया बिल, क्योंकि गवर्नर ये कर सकते हैं, विदहोल्ड कर सकते हैं। रिजेक्ट मतलब विदहोल्ड <laughs> जो लीगल टर्म यूज होती है। लेकिन उन्हीं बिल को तमिलनाडु की असेंबली ने दोबारा से री इनेक्ट कर दिया, मतलब दोबारा से पास कर दिया, सेम बिल को हल्का फुल्का चेंज करके। वो फिर से गवर्नर के पास गया, नए जो बिल थे। इस बार गवर्नर रिजेक्ट नहीं किया, इस बार गवर्नर ने उनको प्रेसिडेंट को भेज दिया, प्रेसिडेंट को भेज दिया। तो अब ये प्रेसिडेंट के पास भेजने के बाद क्या हुआ, तमिलनाडु की सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट में चली गई, और सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा, ये जो बिल है जो पहले गवर्नर ने विदहोल्ड कर लिए थे, वो दोबारा से उसको प्रेसिडेंट के पास नहीं भेज सकते हैं। अगर एक बार वो असेंबली से दोबारा पास होके आएंगे तो उनको कंसेंट देना ही पड़ेगा। He cannot stultify the bills, he has to send them back to the assembly under the first provision of the article 200. मतलब भैया आप प्रेसिडेंट को नहीं भेज सकते, आप उसको आर्टिकल 200 के अंदर आप उसको इंक्लूड करोगे, और एक बार अगर वो असेंबली से पास होके वापस आ जाते हैं तो आपको कंसेंट देना पड़ेगा। ये प्रेसिडेंट ने अभी कहा है, ठीक है, क्योंकि पहली बार इन्होंने रिजेक्ट कर दिए थे, दूसरी बार भी ये क्या कर रहे हैं, प्रेसिडेंट को दे रहे हैं। अरे या तो रिजेक्ट करिए या फिर उसको पास करिए। तो प्रेसिडेंट कोर्ट ने कहा है कि उनको पास करना पड़ेगा क्योंकि वो असेंबली से दोबारा आ गए हैं। अब इसी कॉन्टेक्स्ट में हम लोग गवर्नर की कुछ पावर्स वगैरह पढ़ते हैं अपने पास, अरे ठीक है, और पावर जब हम लोग पढ़ते हैं गवर्नर की तो उसमें कई सारे कॉन्टेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। देखिए कहाँ ये रहा इधर। आर्टिकल 200 क्या कहता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहता है it deals with the power of the governor with regard to the assent given to the bills passed by the state legislature and other powers of the governor such as the reserving the bill to the president. तो बिल को पास करने की पावर और बिल को प्रेसिडेंट को रिजर्व करने की पावर, ये दोनों आर्टिकल 200 के अंदर दिया हुआ है, ठीक। आर्टिकल 201 कहता है bills reserve for the consideration, ठीक, मतलब ये दोबारा से असेंबली के पास जाएगा, गवर्नर के पास जब बिल आता है सिग्नेचर करने के लिए तो वो जरूरी नहीं है उसको सिग्नेचर करें, वो वापिस उसको असेंबली को भेज सकते हैं। असेंबली में जाने के बाद वो बिल अगर वापिस आता है तो गवर्नर को मना, गवर्नर उसके लिए मना नहीं कर सकते, उनको हाँ बोलना ही पड़ता है। तो गवर्नर के पास एब्सोल्यूट वीटो तो है, मतलब वो साफ साफ मना कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन पॉकेट वीटो नहीं है, सस्पेंसिव वीटो भी है, मतलब कुछ समय के लिए सस्पेंड कर सकते हैं। जैसे मान लो आज सेकंड ऑफ दिसंबर है और सेकंड ऑफ दिसंबर को गवर्नर के पास कोई बिल आया, ठीक है, और इनका, इन्होंने क्या किया, उसको असेंबली को वापस भेज दिया और असेंबली ने उसको सेवन्थ ऑफ दिसंबर तक दोबारा से पास कर दिया। तो ये पांच, दो तारीख से लेकर सात तारीख तक सस्पेंड हो गया। अब ये सात तारीख को जब दोबारा से आएगा उनके पास, गवर्नर के पास, तो उनको मना नहीं कर सकते, पास करना ही पड़ेगा। कुछ समय के लिए सस्पेंड कर सकते हो या पूरी तरह से मना कर सकते हो, लेकिन पॉकेट वीटो नहीं कर सकते। मतलब पॉकेट वीटो का मतलब ये होता है ना आपने हाँ बोला है या ना बोला, बोला ना नहीं भी नहीं बोला है और ना हाँ भी नहीं बोला है, तो बीच में लटक जाता है, तो पॉकेट वीटो नहीं होती है। पॉकेट वीटो प्रेसिडेंट के पास होती है, ठीक। तो वीटो के बारे में थोड़ा हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। आर्टिकल 111 कहता है provides the power of the president regarding the giving assent to the bill where it has passed by both houses of the parliament under this article, ठीक। अब जैसे गवर्नर का रोल स्टेट में होता है, वैसे ही प्रेसिडेंट का रोल सेंटर में होता है। तो जब पार्लियामेंट कोई बिल पास करती है तो वो प्रेसिडेंट के पास जाता है। अब प्रेसिडेंट उसको हाँ कहें ना कहें या दोबारा से असेंबली पार्लियामेंट के पास भेजे, ये उनकी मर्जी है। तो प्रेसिडेंट या तो डिक्लेयर्स उनका एसेंट, मतलब यस सिग्नेचर कर देते हैं, या फिर मना कर देते हैं पूरी तरह से, भैया मैं तो सिग्नेचर नहीं करूंगा, या फिर वापस भेज सकते हैं। हालांकि मनी बिल को वापस नहीं भेज सकते, बाकी बिल्स को वापस भेज सकते हैं। और अगर ये बिल जब वापस जाता है और वापस अगर पार्लियामेंट से वापस अगर प्रेसिडेंट के पास आता है तो उनको मना नहीं कर सकते, ठीक है, उनको हाँ बोलना ही पड़ेगा, ठीक है, ये तरीका होता है। Suspensive veto power under article 11, जैसे मैंने आपको बताया इसे सस्पेंसिव वीटो बोलते हैं। पॉकेट वीटो जो आर्टिकल 111 के अंदर होती है, ये कहता है Power to the president to withhold assent to a bill when it is presented to him instead of returning to the parliament. मतलब पार्लियामेंट को वापस नहीं भेजेंगे, उसको अपनी टेबल पे रखेंगे, ठीक है, क्योंकि वापस अगर वो जाएगा पार्लियामेंट के अंदर तो पार्लियामेंट फिर से उसको भेज सकते हैं, तो मना नहीं कर सकते, है ना। सस्पेंसिव वीटो में वो मतलब जैसे वो पार्लियामेंट के पास गया और पार्लियामेंट जाने के बाद उसको सिंपल मेजोरिटी से वापस भेज सकती है, ऐसा कोई स्पेशल मेजोरिटी की रिक्वायरमेंट आपको नहीं होती है। पॉकेट वीटो में वो मतलब विदहोल्ड नहीं करते हैं, लेकिन उसको अपने पास रखते हैं और पार्लियामेंट को भी नहीं भेजते हैं। तो ये थोड़ा पॉकेट वीटो, सस्पेंसिव वीटो और एक एब्सोल्यूट वीटो तो मतलब साफ ना होती है। एब्सोल्यूट मीन्स मतलब no means no, absolute veto का मतलब ये होता है। सस्पेंसिव वीटो मतलब आप पार्लियामेंट को भेजते हो वापिस। पॉकेट वीटो मतलब आप पार्लियामेंट को भी नहीं भेज रहे हो, आप खुद उसको अपने पास रख रहे हो, ये मतलब होता है। ठीक है, थोड़ा समझ में आया आपको? देखिए <clears throat> एब्सोल्यूट वीटो मतलब नो मीन्स नो, बिल यहीं पे खत्म हो जाता है, बिल यहीं पे डेड हो जाता है। सस्पेंसिव वीटो का मतलब यह होता है कि प्रेसिडेंट उस बिल को पार्लियामेंट को भेजते हैं वापस रिकंसीडर करने के लिए, अगर कुछ प्रोविजन उनको दिक्कत है वापस भेज देते हैं। पार्लियामेंट यही बिल उनको वापस भेज सकती है, तो इनको मना नहीं कर सकते, हाँ करना ही पड़ता है। पॉकेट वीटो का मतलब यह है कि वो बिल को सरेआम मना नहीं करते हैं, लेकिन पार्लियामेंट को भी नहीं भेजते हैं, उसको अपनी पॉकेट पे रखते हैं। पॉकेट मतलब ऐसे एक सिंबॉलिकल सी टर्म है, अपनी टेबल पे रखते हैं, पार्लियामेंट को नहीं भेजते हैं। ठीक है, ये इसलिए थोड़ा इससे डिफरेंट होता है, ध्यान रखना है। पॉकेट वीटो मतलब सस्पेंसिव वीटो और आपकी जो एब्सोल्यूट वीटो होती है। कमेंट सेक्शन में बताएँ इनमें से कौन सी वीटो पावर गवर्नर के पास नहीं है, कमेंट में बताएँ। चलिए जी, हाँ, तो ये तो, अ, जो हम लोगों ने कर ही लिया है, ठीक है। ये जो प्रेसिडेंट ने बोला है, अ, गवर्नर, अ, कोर्ट ने बोला है बेसिकली प्रेसिडेंट को। Broadcast regulation 3.0 commissions and the omissions news में क्यों है? क्योंकि हमारा जो ब्रॉडकास्ट रेगुलेशन बिल है वो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के द्वारा जो है रिलीज किया गया है, और इससे क्या होगा, it extend the consolidated legal framework to the OTT content, digital news and the current affair as well. मतलब कई बार ऐसा होता है ना कि ओटीटी प्लेटफॉर्म पे कुछ ऐसी मिस इन्फॉर्मेशन दिखाई जाती है, ठीक है, अ, डिजिटल न्यूज़ के द्वारा भी दिखाई जाती है, तो उनको थोड़ा सा रेगुलेट करने के लिए फेक न्यूज़ वगैरह और थोड़ा सा और कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट ये कोशिश कर रही है जो ब्रॉडकास्ट नेटवर्क होते हैं। तो इस रेगुलेशन के बिल के प्रोविजन क्या-क्या है? Consolidation and the modernisation. It consolidates and updates the regulatory provision for the various broadcasting services. क्योंकि फिलहाल जो हमारे पास करंट एक्ट है, लॉ है, वो काफी पुराने हैं, तो कुछ ना कुछ तो नया चेंज करना ही पड़ेगा। जब जमाना बदल गया है तो डेफिनेशंस भी चेंज हो जाएँगी चीजों की, और फ्यूचर के लिए हम लोग अपने आप को रेडी कर रहे हैं। पहले तो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स नहीं होते थे, पहले इतने सारे डिजिटल न्यूज, अ, चैनल भी नहीं होते थे, यूट्यूब पे भी आजकल लोग न्यू Current Affairs चलाते हैं। तो जब समान जमाना बदल गया है तो फ्यूचर के लिए हम अपने आप को तैयार कर रहे हैं। Strengthen the self regulation regime. देखिए यूजली जो मीडिया होता है इसको सरकार ज्यादा रेगुलेट नहीं कर सकती, ठीक है, क्योंकि अगर सरकार इसको रेगुलेट करेगी तो फिर वो डेमोक्रेसी के लिए डेंजरस है, क्योंकि न्यूज और जो इंफॉर्मेशन है वो फ्री फ्लो होना चाहिए। तो सेल्फ रेगुलेशन कर सकती है, मतलब सरकार इन न्यूज चैनल को क्या कर सकती है, इनको मतलब सजेशन दे सकती है कि आप ऐसा ध्यान रखिए, खुद को सेल्फ रेगुलेट करिए, हम आपको रेगुलेट नहीं कर रहे हैं, आप जो कंटेंट दिखा रहे हो वो थोड़ा सा डेमोक्रेटिक वैल्यूज के अंडर में होना चाहिए, वो एंटी नेशनल नहीं होना चाहिए। ऐसी कुछ कुछ चीजें होती हैं जिसे आप सेल्फ रेगुलेशन कह सकते हो। Differentiated programme code and the advertisement code, ठीक है, गलत एडवर्टीजमेंट दिखाई जाती हैं, राइट, बिना झूठ मूठ के क्लेम दिखाए जाते हैं, 15 दिन में गोरा हो जाओगे, ऐसी ऐसी जो एड दिखाई जाती हैं, तो उनके लिए भी थोड़ा सा एडवर्टीजमेंट कोड जो है वहाँ पे इशू किया जाएगा। उसके अलावा जो accessibility to the person with disabilities, ये भी बहुत जरूरी है, ठीक है। अगर कोई आदमी मान लो नहीं सुन सकता है, अगर वो डेफ है, तो उसको भी तो एक्सेसिबिलिटी होनी चाहिए, उसकी स्पेशल नीड्स हैं। कोई आदमी नहीं देख सकता है लेकिन वो सुन सकता है, उसकी अलग नीड्स हैं। तो कोशिश की जाए कि ये जो कंटेंट है ब्रॉडकास्टर के द्वारा वो सबको मिले, है ना। कोई भी <coughs> जस्ट कोई एक पर्सन अगर डिसेबल्ड है तो उसको आ, मतलब उस चीज से वो महरूम नहीं रहना चाहिए। Statutory penalties and the fines, अगर आप एडवाइस मतलब वार्निंग सेंसर करते हो या, या आप फेक न्यूज दिखाते हो, इस तरह की चीजें दिखाई जाती हैं, सीरियस ऑफेंस होते हैं, मान लो कोई रेप विक्टिम है, उसकी इंफॉर्मेशन आपने पब्लिक को दिखा दिया, उसका चेहरा दिखा दिया, उसका एड्रेस दिखा दिया, तो ये सीरियस जो है वो क्राइम होता है बेसिकली, जिसके लिए उनके ऊपर पेनल्टी लगाई जा सकती है, फाइन भी लगाया जा सकता है। और equitable penalties, monetary penalties and the fines are linked to the financial capacity of the entity. अब ठीक है, अब अगर छोटा न्यूज चैनल है उसके ऊपर तो आप बहुत ज्यादा फाइन नहीं लगा सकते, जो बड़ा न्यूज चैनल है उसके ऊपर लगा सकते हो। तो सबके ऊपर बराबर नहीं है बेसिकली, बेसिकली जो छोटे हैं उनके ऊपर कम फाइन होगा, बड़ों के ऊपर बड़ा फाइन होगा। Infrastructure sharing, platform services and the right to way. The bill also includes the provisions for the infrastructure sharing among the broadcasting network operators and the carriage of the platform services. मतलब बेटर एक्सपीरियंस के लिए, जनता को ज्यादा अच्छा कंटेंट देने के लिए जो है आप अपने प्लेटफॉर्म को भी शेयर कर सकते हो। तो एक न्यूज चैनल दूसरे न्यूज चैनल की इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकता है, लेकिन उसको क्रेडिट देना पड़ेगा दूसरे न्यूज चैनल को। तो कुछ कुछ प्रोविजंस ऐसे इसके अंदर डाले गए हैं जो यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। ठीक है जी, अ, मेरे ख्याल से आज काफ़ी हो गया इतना। तो आज इतने आर्टिकल थे अपने पास, एक बार देख लेते हैं सब हो गए हैं कि नहीं हुए हैं। Malaria, MILAN, finance commission, veto power, broadcasting network, हाँ तो सारी चीज़ें डन है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best. जय हिंद, जय जवान, जय किसान।